तमस्कार मित्रों यहाँ पर हम इद्रिश्टी करेंट अफेर्स मैगजीन को डिसकस्न करने चल रहे हैं पूरी इद्रिश्टी करेंट अफेर्स मैगजीन को हम देखेंगे एक वीडियो में पूरी इद्रिश्टी करेंट अफेर्स मैगजीन कंप्लेट होगी और ये अगस्त महीने की घटनाओं को इसमें कुछ सामिल किया गया है और कुछ महीं पर जुलाई महीने की घटनाओं को भी सामिल किया गया है जो महत्पूर्ण है उन्हीं को देखेंगे जैसे देखते हैं पहली न्यूज है कि 11 जून 2021 को संयुक्त राश्ट्र महासभा के 75 के दौरान अलबानिया, ब्राजील, गैबॉन, घाना और संयुक्त अरब अमीरात सुरच्छा परिशत के 5 नए आस्थाई सदस देश के रूप म होते हैं और 10 जो होते हैं वो आस्थाई होते हैं ठीक है तो इन दसों में से ये 5 हैं यहाँ पर नाम ध्यान रखना है अलबानिया, मने की A, ब्राजील मतलब की B, गैबॉन का मतलब G, और घाना का मतलब G, और संयुक्त अरब अमीरात में से आप U ले सकते हैं तो A, B, और G2 और U है ना ऐसे आप ट्रिक से याद करते हैं A, B, G2 और U तो ये देशा हैं पांचो अचा उसके बाद में और भी जो आस्थाई देशा है वो देख लीजी इनमें कौन कौन है भारत है, आइरलेंड है, केनिया है, मैक्सिको है, नार्वे है और वहीं पर आस्थाई देशों के संख्या जो है पांच है जिसमें से चीन है, फ्रांस है, रूस, ब्रोटेन और अमेरिका है, तो ये पांचो नाम आपको ध्यान में रखना है, और नेक्स है कि तमिलनाडू की सरकार ने एक आर्थिक सलाकार परिशत का गठन किया है, गठन उद्देश से किया है ताकि आर और डाक्टर एस नारायन, तो ये आप नाम ध्यान रखेगा, और यहां पर इतना ही पूंचा जा सकता है, कि हाल ही में किस राजी सरकार ने आर्थिक सलाकार परिशत का गठन किया है, तो उसका उत्तर हो जाएगा तमिलनाडू, और अगली नियुज है कि दो और योगी पा आत्मी समझवता किया है, और उसके बाद में 11 जून 2021 को हमारे केंद्रे स्वास्त परियार करनान मंतरी जो हासवर्धन जी है, उन्होंने मसायुकराश्ट महासभाग की 75 सतों को संबोधित करते हुए 2030 तक भारत से HIV AIDS को समपन मलब HIV AIDS को समापन करने का, HIV AIDS के उन्मूलन करने क प्रतिबधता है, उसको औसपश्ट किया है, तो यहां पर ध्यान यह रखना है कि 2030 तक भारत HIV AIDS को खतम करने की प्रतिबधता मलब खतम करने के लिए प्रतिबध है, एक बात यहां पर ध्यान आपको रखना है कि सन राईज पर योजना, ठीक है, यह क्या है, यह 2016 में उत्तर पूर्वी राज्यों में शुरू किया गया, उत्तर पूर्वी राज्यों का मतलब क्या है, यह जो अपने नार्थिष्ट वाले राज्ये है, सेवन सिश्टर सिजिंग को का जाता है, जैसे आसम नागालेंड में घालाय मिजोरं तिरपुरा, यह जो भी नार्थिष्ट के राज है, और यहां पर जो है, इन छेतरों में एचाईबी को रोकने के लिए संडाज पर यह जना सुरू की गई थी, ठीक है, 2016 में इसको चुरू किया गया है, नेक्स्ट है कि नवी एस्याई मंतरी अस्तरिये उर्जा गोल मेज बैठक, तो नवी एस्याई मंतरी अस्तरिय बैठक कहां पर बैठक कब 2022 में, और अगला है कि ब्रिक्स ग्रीन हाइड्रोजन सिखर समलन जो की 22 से 23 जून 2021 के मद्दバर्ट, वर्च्होली संपन हुआ है, तो यह किसके द्वारा आयूजजिद किया गया था, इसका आयूजन एंटि पी-सी लिम्टेट के द्वारा गया तो ब्रिक्स हाइड्रोजन सिखर सम्मेलन का आयोजन जो है वो ग्रीन हाइड्रोजन सिखर सम्मेलन का आयोजन ब्रिक्स ग्रीन हाइड्रोजन सिखर सम्मेलन जिसका आयोजन 23 जून 2020 के मद्द्ध किया गया यह एंटीपीसी के द्वारा किया गया और निक्स्ट है मास्को सम् जो की रूस में संपन हुआ है और यहां पर भारत की धच्चता किसने की थी भारत की तरफ से मास्कों सम्मेलन में प्रतिभा किसने किया था तो डाक्टर अजय कुमार ने इसमर प्रतिभा किया था और डाक्टर अजय कुमार कौन है तो यह रच्छा सचिव है डाक्टर अजय सवाल इस नरेंद्र मोधी जी गवारे नहीं बाद ही जादा महात्पूर्ण है पहला सवाल इसमें है कि देश का पहला ग्रीन हाइड्रोजन पलांट यह कहां स्थापित किया जा रहा है मत्हुरा रिफाइनरी में और किसके द्वारा तो कंपनी का नाम है इंडियन आयल कार्पूरेशन लिम्टेड जो कि भारत की सबसे बड़ी तेल उत्वादन कंपनी है अब नेक्स स बसके सब्क्रिण है कंपनी है तो यह ची grind के माद दियम्स में लेल जाइन की सबसे बड़ा बाद लिम्ट के फिसके आपन चीपर में पैलएवे इसका हाल ही में उद्गाटन किया गया कहां पर होगा तो इसाइंसिटी एहमदाबाद में और इसकी खास विशेष्टा क्या होगी वाकवे जो कि 28 मीटर लंबी वाकवे सुरंग भी इसमें होगी साथ ही में गांधी नगर रेलबे स्टेशन के उपर नेर में पांच सितारा हो कल्प में ललग नगर लेख हो तब जाएगा और लेह हो तब जार यहां पर बता दें आपको यह पर यह परियोजना भी NTPC की एक सहाई कंपनी है जिसका नाम है REL ले के दवारा इसको अर्तापित किया जाएगा या यह कह लिजlungen के द्वारा इसको अर्थापित किया मंजूरी किसने दिया है तो राजस्थान राजे सरकार ने ये मंजूरी परदान की है तो यहां पर 340 चर्चा में क्यूं है दरसल अनुच्छे 340 में प्रावधान है कि अन्य पिश्रावर्ग के लोगों की दसाओं में अन्य पिश्रावर्ग के लिए एक आयोग की गठन का प्रावधान है तो इसलिए अनुच्छे 340 को आधार मानते हुए 2 अक्टूबर 2017 को नियाय मूर्टी जी रोहिनी के अध्यचता में एक आयोग का गठन किया गया उसका कार ये था कि जो लूबीसी संगधाय है उसके तहट एक सब काटेगरी बनाई जाए उपवरगी करण किया जाए ताक और लोग आरचन का जादा लाभ ले रहें हैं तिक है जो लोग वन्छित रह जायरे हैं उनको आरचन का लाभ मिले जो लोग जादा आरचन का लाभ ले चुके हैं उनको एक परकार से किनारी किया जा सके, एक परकार से हटाया जा सके, एलिमिनेट किया जा सके, तो यहाँ पर 340 के तहत यह जो आयो का गठन किया गया था, उसके कारिकाल को बढ़ा दिया गया है, और वो आगे चल करके 6 महीने तक के लिए बढ़ा दिया गया है, तो यहाँ जो सवाल पूछा जासकता है कि ओबी सी के लिए एक आयोग के गठन का प्रावदान संभीधान के किस अनुचे द में है तो यह तिनुचे 340 में है और पूछा जा सकता है कि किसकी अद्यच्छता में आयोग खेंदर शाशित परदेश जम्बू और कस्मीर के दोरे पर गया तो यहां पर पूछा जा रहा है कि परिशीमन आयोग जिसने हाल ही में जम्बू कस्मीर का दोरा किया है उसका गठन किसकी अधेचता में किया गया है तो न्यायमूर्ती रंजना प्रकास देशाई की अ परिशीमन आयोक का संभिधान में प्रावधान कहां पर है तो आर्टिकल 82 में जो है अनुच्षट 82 में का बईासी में कहा है कि होगा इक संभिधान के परद्षाद MOM क्या जाएगा सरफ परेशीमन आयोग का का में क्या होता है तो लोगक सभा और राजी-विधान सभा के न सोहरा वनीकरन अभियान का सुभारंब मेघाले के चिरापुझी में सोहरा नामकस्थान से किया गया है साथ ही में यहां पर एक और जो है इसकी में लांच की गई है अमित्सा के द्वारा जिसका नाम है ग्रेटर सोहरा वाटर सप्लाई स्कीम तो यह दो यूजनाएं है दो स् इसको विस्व के पहले एक मोटर साइकल अभियान यह एक नहीं है एकल मोटर साइकल अभियान है विस्व के पहले एकल मोटर साइकल अभियान का समापन हुआ इस अभियान में सामिल महिला बाइकर का क्या नाम है तो इसका उत्तर हो जाएगा कंचन उगुसंडी दरसल कंच 2021 को नई दिल्ली में ही इसका समापन हुआ इस अभियान के माध्यम से इन्हों ने कंचन उगुसंडी ने 3127 किलोमेटर की यातराता की है और इसके माध्यम से उन्हों ने जो है कोविड सुरच्छा को लेकर के एक परकार से जागरुका भी फैलाई है तो इसलिए नाम महत्पूर है ये सवाल पूछा जा सकता है कि विस्व के पहले एक मातर मोटर साइकल अभियान का सुभारम किसने किया था तो इसका उत्तर हो जाएगा कंचन उगुसंडी और ये सुभारम किसने करवाया था किस मंतरी ने करवाया था तो ये करवाया था हमार अगर स्वाल पूछा जाता है कि इसमें भार्तिय नो सेना के किस जहाज ने भाग लिया था तो उसका नाम हो जाएगा आई एनस किलतान अगला है कि 18 से 19 जून 2020 के मद्ध भारत और यूरूपीय संग के मद्ध कहां पर संयुक तो नौ सैनिक युद्धा भ्यास हुआ है तो यह युद्धा भ्यास हुआ है अदन की खाड़ी में यहां पर ध्यान रखना है कि यह नौ सैनिक युद्धा भ्यास है जो कि 18 से 19 जून के बीच में हुआ है और भारत और यूरूपिय संग के बीच में हुआ है कहां पर हुआ है तो यह अदन की खाली में हुआ है अगला है कि 15 जुलाई 2021 को मत से उद्योग से जुड़ी सबसीडी वारता के बारे में 20 सुब्यापार संगठन की मंतली अस्तरिय बैठक वर्चुली हुई बैठक में भारत का प्रतने देटकिस ने किया तो यहां पर विशाय ध्यार रखेगा यह मत से उद्योग में समसिडी का जो मुद्दा है उससे जुड़ी बैठक थी तो यहां पर बैठक में भारत का जो प्रतने देटकिया है वो किया है प्यूस गोयल ने किया है और यहां प उत्तर हो जाएगा पशिम बंगाल में बिधान परिश्द के गठन का नेड़ने लिया गया है यहां पर हम बिधान परिश्द से जुड़े हुए दो आर्टिकल देखेंगे समिधान के दो अनुच्छेद देखेंगे जिसमें बिधान परिश्द के गठन का प्रावधान किया गया है और यह गठन की जिम्मेदारी संसद को सौपी गई है बताया गया है कि संसद में ही दोरा राजी में बिधान परिश्द का उतसाजन कर सकती है उसका स्रिजन कर सकती है अथवा उसको समाप्त कर सकती है और वही लिए विद्हान के अनुचेद 171 में किया गया है यहां पर यहां पर यह दियान रखना है कि वरतमान में छे राजियों में विद्हान परिश्द है जिसमें पहला आंधर परदेश, दूसरा महाराष्ट, तीसरा बिहार, करनाटक, तेलंगाना, उत्तर परदेश में है और साथ ही में अभी पश्रिम मंगाल में भी हो जाएगा तो टूटल राज्यों की संख्या साथ हो जाएगी और अगली न्यूज ग्रेट वैरियर रीफ को लेकर के है ग्रेट वैरियर रीफ दरसल क्यों चर्चा में है इसको पहले समझना जाना जरूरी है जून 2021 में यूनेसको ने ग्रेट वैरियर रीफ को विश धरोहर अस्थलों की एक सूची है खतरे की सूची तो उस खतरे की सूची में सामिल करने की सिफारिस की है ठीक है वर्स 1981 में विश धरोहर अस्थल की सूची में सामिल किया गया था ग्रेट वैरियर रीफ को और अब इ उतरपूर्वी तट के समानांतर ये फैली हुई है तेई सो किलो मीटर में फैली हुई है जिसे कुईन्स लैंड के टट के नाम से भी जाना जाता है बने कि ये आस्टेलिया का जो उतरपूर्वी वाला हिस्सा है इसको कुईन्स लैंड टट के नाम से जाना जाता है यहाँ प वारा किस सूची में सामिल करने कि सिपारिज की गई है तो इसका उत्तर हो जाएगा खत्रे की सूची कहां पर है तो आस्ट्रेलिया के उत्रपूर भी तड़के समांतर फैली हुई है जिसे कुई श्लैंड के तड़के नाम से भी जाना जाता है और कि सागर में है तो कोरल और कहां पर किया गया है तो ये वारा डासी मैं किया गया है एक सवाल ये भी पूछा जा सकता है कि इसका निर्माण किसके सहयता से किया गया है ते जैस कि सहयता से के दोारा शुरू की गई है जिसकी सुरुवाद एक जुलाई दो रियूजना है क्या है परियोजना है और इसका सुरूवाद किसके दोरा किया गया था तो 2011 में UNESCO जो है कि युनेस्को द्वारा हिस्टोरिक अर्वन लैंडिस्केप परियोजना का सुभारम वर्स दो हजार ग्यारा में किया गया था तो हाल ही में मद्परदेश के दो नगर हैं जिसमें से एक का नाम गौालियर है दूसरे का नाम और च्छा है इन दोनों को मुख्यमंतरी सिवरासिंग चौहान के दोरा हिस्टोरिक अर्वन लैंडिसकेप स्रेडिय में सामिल किया गया है यहां पर एक बात आपको और ध्यान रखना है कि भारत के और भी दो नगर है एको अजमेर और दूसरा वारारसी इसको भी यूनेसको की लैंडिसकेप लैंड अर्वन हिस्टोरिक अर्वन लैंडिसकेप परियोजना में सामिल किया गया है तो यहां पर ध्यान ये रखना है सामिल किया गया है ना कि सुरुआत की गई है चुकि हिस्टोरी कर्वन लेंडिस्केप जो पर योजना इसकी सुरुआत दो हजार ग्यारा में यूनेस्को के द्वारा किया गया है ठीक है यहाँ पर इन नगरों को सिर्फ सामिल किया गया है इसमें और नेक्स्ट है कि मुख्यमंतरी महालक्षमी योजना यह किस राजी की पहल है यह उत्तरा खंडर राजी सरकार की पहल है और वहाँ के जो मुख्यमंतरी है पुसकर सिंग धामी उन्होंने मुख्यमंतरी महालक्षमी योजना की सुरुआती है अगला है तेलंगाना दलित बंधु योजना ये है क्या दरसल तेलंगाना दलित बंधु योजना जो दलित कम्यूटी के लोग हैं उनके ससक्ती करण से संबंधित है उनको वित्तिय साहिता दसलाख रुपे तक की वित्तिय साहिता इसमें दिये जाने का प्रावधान है और इ राश्ट्री आयूस मिशन दुरसर राश्ट्री आयूस मिशन एक केंद्र प्रायूजीत योजना है जिसका उद्देश से लोगों को आयूस विधाये प्रदान करवाना है ठीक है तो इसकी तिथी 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 वह एक अपरेल 2021 से 31 मार्च 2026 तक के लिए इसकी जो आवधी समझ रहे हैं कि आवधी को बढ़ा दिया गया है कब से कब तत एक अपरेल 2021 से 31 मार्च 2026 तक के लिए इसकी आवधी को बढ़ा दिया गया है और वहीं पर अगर ये पूछा जाए कि राश्ट्री आयूस मिशन की सुरुवात कब की गई थी तो 15 सितंबर 2014 को उसकी सुरुव वजयना का मतलब यह कि यहना का प्रारंबह जो है केंदर सरकार की द्वारा किया गया है और अगला 45 शावल वितरण की पाइलेट योजना तो यह पाइलेट यह जना को मध्वरदे सरकार ने अपने सिंगरावली जिले से सुरू किया है जिसमें pds के जड़िये 45 शावल का वितरण किया जाएगा और इसे फायदा क्या होगा तो इसे एनीमिया और कुपोसन जैसी गंभीर विमारियों से निपटने में सहायता मिलेगी योजना तो हजार बाइस से दो हजार की इस तक संचालित होगी यहां पर इतना द्यान रखना है कि 45 चावल वितरण की पायलेट योजना की सरकार की पहल है तो मध्यपर्दे सरकार की पहल है अगला है क्लावड अधारित स्वास्त सेवा पर योजना ये किस सरकार की पहल है तो ये पहल है दिल्ली सरकार की दिल्ली के मुक्रमंतरी अर्विंद केजरी वाल ने मार्च 2022 तक ये भी ध्यान रखना है कब तक मार्च 2022 तक क्लाउड अधारित स्वास्त सेवा पर योजना की शुरुआत करने की घोशना की है और नेक्स्ट है कि छात्र क्रेडिट कार्ड योजना तो ये योजना जो है पस्षिम बंगाल के द्वारा की गई है जून 2021 में इसमें 10 लाख रुपए तक का जो विद्यार्थी होंगे वो अपने उच्छ शिच्छा के अध्यन के लिए रिण ले सकते हैं लेकिन इससे पहले आपको पता दे कि इसके पहले बिहार जो है दो अक्टूबर 2016 को उसने भी छात्र क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत की ह जाने है कि मौके पर चात्र क्रेडिट कार्ड योजना दो राजियों में चल रही है एक तो आपका भिहार है दूसरा पाशिमंगाल है और नेक्स है कि वैहतन जल्विद्यूत्त्त्ट संयंत्र कहा पर है चीन में है जीनसा नदी पर है यह पूछा जा सकता है वैहतन जल्व संवाल neighbor सवाल पोचा जाएगा कि सवाल प्रेम सर ही verso संवाई प्रतर wanna किस राज सरकार की पहल है केरल सरकार राज सरकार की पहल है जिसमें सेमी हाई स्पीड रेलवे प्रोजेक्ट को तैयार किया जाएगा एक बात यहां पर और आपको जाना महत्पूर है यहाल ही में भारत का कौन सा राज रेलवे मानचित्र में सामिल हुआ है जहां पर रेलवे युवा उद्दमी योजना उचा जा सकता है कि मुख्यमंत्री युवा उद्दमी योजना किस सरकार के द्वारा प्रारम किया गया है तो बिहार के द्वार इसको शुरुआत की गई है उसके बाद में मुख्यमंत्री महिला उद्दमी योजना भी विहार राजी सरकार के द् पिहार के मक्तमंत्री नितीस कुमार हैं और इन्होंने ही वीडियो कांफिरेंसिंग के मादिन से इन दोनों योजनाओं का सुभारम किया है और अगला है हेबल नागवाडा घाटी परियोजना ये करनाटक राजसरकार की पहल है और नेक्स्ट है कि घर घर और सधी योजना की राजसरकार की पहल है तो ये राजस्थान राजसरकार की पहल है नेक्स्ट है नहर आधारित पेजल परियोजना तो इस परियोजना की सुरुआत जो है वो पंजाब में की जाएगी तीन सो तीन सो मिलियन अमरीकी डालर की सहायता से और यहां पर आपको एक बात ध्यान में यह रखना है कि यहाँ पर विश्व बैंक और एसे आई आउसनरचना निमेश बैंक और पलस पंजाब सरकार इन तीनों ने मिलकर कि इस पर योजना की सुरुआत की है कि माने की नहर आधारित पेजल पर योजना की सुरुआत की है अगला है गोपा बंधू सामयवादिका स्वास्त भीमा योजना ये उडिशा सरकार की पहल है जिसमें COVID-19 के समय में जो भी पत्रकार जिन पत्रकारों की जान चली गई थी उनने के लिए गोपा बंधू सामयवादिका स्वास्त भीमा योजना है और नेक्स्ट है कि स्वामित योजना ये स्वामित योजना केंदर प्रायोजित योजना है इसकी सुरुवार 24 अपरेल 2021 को प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी के दुवारा किया गया चौबी सपरेल को इसलिए किया गया है क्योंकि इसी दिन पंचायती राष्टी पंचायती राज दिवस मनाया जाता है एक स्वाल यहां पर पूछा जा सकता है कि स्वामित योजना का नूडल मंतराले कौन है तो इसका नोडल मंत्राला है जो है पंचायती राज विभाग जो पंचायती राज मंत्राला है वही नोडल मंत्राला है अभी चर्चा में इसलिए है क्योंकि चार मई 2021 को नरेंदर सिंग तोमर जो की पंचायती राज मंत्री हैं उन्होंने स्वामित योजना को राष्ट व्य योजना के पालेट पर योजना के तहत पर इसको लागू किया गया था तो अब इसको राश्टर अस्तर पर पूरे मला भारत में इसको लागू किया जाएगा नेक्स्ट है बैद्दे आपके द्वार योजना जो किम्मत पर देश सरकार की पहल है और अगला है आसिरवाद यो योजना 2021 इसकी सुरुवात गुजरात राज सरकार के द्वारा की गई है आदिवासी छेतरों में जो किशान है उनको लावा पहुंचाया जाएगा आखिर्सी विविधिकरान योजना के माध्यम से और अगला है कि टैक्स इंस्पेक्टर्स विदाउट वार्डर्स ये कारिक किया है तो यहां पर इतना ध्या रखेंगा कि टैक्स इंस्पेक्टर्स विदाउट बार्डर सी की स देश की पहल है तो भूतान की पहल है नक्यूजड ना बोल्ट है क्या तो यह दरसल department खादी और ग्राम उद्द्योग आयोग की पहल है राजस्थान की minesे मरुस्थाली क करण को कम करने के लिए इस पर योजना की सुरुवात की गई है और अगला है मुक्ष मंत्री COVID-19 परिवार आर्थिक सहायता योजना तो ये किस राज की पहल है ये पहल है दिल्ली राज की